नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। देखिए, आज हम डिस्कस करेंगे Science and Technology का जो पोर्शन है, संडे का जो the Hindu है उसमें स्पेशली कवर किया जाता है, और जो हमारे सिविल सर्विस एग्जाम के लिए और स्पेशली जो स्टेट के एग्जाम होते हैं उनके लिए मोस्टली जो क्वेश्चन होते हैं वो आपको इस एडिशन से कवर हो जाएँगे अगर आप रेगुलर हर वीक Science and Tech का पोर्शन कवर करते हैं तो। ठीक है, Science and Technology के अलावा संडे को the Hindu में इतना अच्छा माल आपको देखने को नहीं मिलेगा। ठीक है गाइज, वही देश में जो ड्रामा चला रहा है वही सब देखने को मिलेगा। तो लीजिए हम स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं हर्ड इम्यूनिटी के बारे में। तो देखिए, हर्ड इम्यूनिटी का मतलब होता है कि पॉपुलेशन इम्यूनिटी। ठीक है गाइज, तो जब से बीमारी चली आ रही है और तब तक जब तक इसका कोई प-, प-, पूरी तरह से सॉल्यूशन नहीं होगा ऐसे आर्टिकल आते रहेंगे, तो इतना इंपॉर्टेंट ये आर्टिकल नहीं है। ठीक है गाइज, नेक्स्ट अगर हम बात करें आर्टिकल की तो देखिए मालेनाद के बारे में दिया हुआ है कि हम टाइगर कंजर्वेशन के बारे में क्या लेसन यहाँ से सीख सकते हैं। ये देखिए, ये जो है मालेनाद या मालेनाडु, ठीक है, ये कर्नाटका में पड़ता है। तो देखिए, कर्नाटका से आपको ये पता होना चाहिए कि सबसे ज़्यादा कर्नाटका में क्या पाए जाते हैं, एलिफेंट हैं या टाइगर हैं। ठीक है, तो सब आप कमेंट कर सकते हैं ऐसी चीज़ें। दूसरा, जैसे आंसी टाइगर रिजर्व है, नागारहोल है, है ना, बांदीपुर है, तो ये बहुत सारे टाइगर रिजर्व कर्नाटका में आपको देखने को मिलेंगे। तो आप मैप के थ्रू देख सकते हैं कर्नाटका को, क्योंकि देखिए यूपीएससी मोस्टली जो क्वेश्चन पूछते हैं वो Science and Tech की अगर बात करें, एनवायरनमेंट की बात करें, तो the Hindu से मोस्ट ऑफ द टाइम वो आपको देखने को मिलेंगे। या तो एडिटोरियल में कहीं उनका जिक्र होगा या फिर आपको साइंस टेक में मिल जाएँगे, स्पेशली साइंस टेक के जो क्वेश्चन होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो देखिए, थाईलैंड के रिसर्चर ने, वहाँ के जो रिसर्चर हैं उन्होंने पाया है वो एक वहेल, वहेल जो होता है, है ना, उसका स्केल्टन पाया गया है। ठीक है, तो इतना इंपॉर्टेंट ये नहीं है, बस आप मैप में देख लीजिए कि थाईलैंड कहाँ पे है, कौन से देश उसके बॉर्डर टचिंग एरियाज में आते हैं। ठीक है, नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो है देखिए क्वांटम वर्ल्ड के बारे में, क्वांटम कंप्यूटिंग के बारे में है नेक्स्ट आर्टिकल। तो इससे देखिए आपको ये पता होना चाहिए कि क्वांटम कंप्यूटर क्या होता है। ठीक है, क्वांटम कंप्यूटर के बारे में थोड़ा बेसिक से आपको पता होना चाहिए कि जैसे देखिए <coughs> सॉरी, देखिए यहाँ पे जैसे कि आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा कि भाई जो क्लासिकल कंप्यूटर जो होते हैं वो यूज करते हैं बिट को, ठीक है, बिट यूज करते हैं। और जो क्लासिक ये जो कंप्यूटर होते हैं क्वांटम वो क्यूबिट्स का यूज करते हैं। या देखिए कोई भी डेफिनेशन या फिर इनके बारे में आप थोड़ा सा एक बार गूगल करके देख लीजिए, क्योंकि इंपॉर्टेंट इसीलिए बन जाता है क्योंकि देखिए अगर कोई आर्टिकल ऐसा आता है और मोस्ट ऑफ द टाइम, क्योंकि ऐसा नहीं है ये जो आर्टिकल है ये आज का आर्टिकल है, ये लास्ट ईयर भी चला रहा था, उससे लास्ट ईयर भी था ये आर्टिकल। ठीक है, तो आप ऐसी चीज़ों को बिल्कुल आपको बेसिक डेफिनेशन ज़रूर पता होना चाहिए कि क्वांटम कंप्यूटर क्या होते हैं, कि क्या उनका इंपॉर्टेंस होता है, क्या कुछ कंप्यूटर की लाइन या हमारी जो रिसर्च लाइन होता है, साइंटिफिक लाइन होती है, उसमें क्या उनका महत्व होता है और कैसे उसको बदल सकते हैं। ठीक है गाइस, नेक्स्ट देखिए हम अगर आर्टिकल की बात करें तो देखिए ये जो आर्टिकल है ये इन्फ्लेशन से रिलेटेड है।
Inflation import in monetary matters. तो देखिए इसमें आपको ये पता होना चाहिए पहले कि इन्फ्लेशन अगर, अगर हमारे देश में बढ़ता है तो उसका हमारी मार्केट में और लोगों पे क्या प्रभाव पड़ते हैं, ठीक है। और सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट जो इस आर्टिकल का वो है वो ये है कि देखिए जो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है, प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है मॉनेटरी पॉलिसी का वो है मेंटेन करना प्राइस स्टेबल, स्टेबिलिटी, ठीक है, क्या ध्यान में रखते हुए, ग्रोथ को ध्यान में रखते हुए। तो इस आर्टिकल को आप बिल्कुल ऐसे थोड़ा सा पढ़ लीजिए, जो भी आर्टिकल ऐसे आते हैं। वैसे देखिए कई बार ऐसे पूछ लेते हैं जैसे आरबीआई का प्राइमरी फंक्शन क्या है, फंक्शन तो उसके जो चारों ऑप्शन में आपको मिलेंगे सभी फंक्शन होते हैं, लेकिन प्राइमरी मोटिव पूछ लेते हैं, ठीक है। ऑप्शन तो चारों सही होते हैं लेकिन प्राइमरी पूछा गया है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है गाइज। नेक्स्ट देखिए जो आर्टिकल है वो कास्ट सेंसस के बारे में है, ठीक है। तो थोड़ा सा आपको कास्ट सेंसस के बारे में पता होना चाहिए कि सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस कब आया है ना, इसका क्या कुछ मोटिव होता है इंडिपेंडेंस के बाद में थोड़ा सा। वैसे इस आर्टिकल में इतना सब कुछ ज़रूरी नहीं है और इतना नहीं है एग्जाम के लिए, लेकिन इस आर्टिकल में थोड़ा सा जैसे ये बात करता है कि जो, अ, सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस है, जैसे कि गवर्नमेंट ने 2011 में ये किया था पूरे देश में, ठीक है, लेकिन पब्लिकली अगर हम बात करें तो इसको डिस्क्लोज नहीं किया गया था, ठीक है। पब्लिकली ये चीज़ कास्ट कंपोनेंट की जो फाइंडिंग्स हैं उनको पब्लिकली नहीं डिस्कस किया गया था, ठीक है। तो अभी जो तमिलनाडु गवर्नमेंट है उसने डिसाइड किया है कि कोई कमीशन ये लोग अपॉइंट करेंगे, ठीक है, कलेक्ट करने के लिए कास्ट वाइज जो सेंसस है उसके लिए, ठीक है गाइस। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आर्टिकल की अगर हम बात करें तो हनी इंडस्ट्री से रिलेटेड ये आर्टिकल है। तो देखिए बहुत बहुत जो हनी के बड़े-बड़े ब्रांड हैं हमारे देश में, बाबा या और भी बहुत सारे ब्रांड हैं, ठीक है, तो वो सारे इस टेस्ट में फेल हो गए हैं, ठीक है गाइस। तो देखिए हनी के क्या कुछ टेस्ट होते हैं उनके बारे में आपको थोड़ा पता होना चाहिए। वैसे इस आर्टिकल में इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आपको थोड़ा सा ये पता होना चाहिए कि जैसे सी फोर और सी थ्री टेस्ट होते हैं वो हनी की प्योरीफिकेशन के ही टेस्ट होते हैं, ठीक है गाइज। नेक्स्ट आर्टिकल देखिए, ये ईरानियन साइंटिस्ट को मार दिया, मार गिराया, तो इसके बारे में ये आर्टिकल है, तो इतना कुछ इंपॉर्टेंट इसमें नहीं है। तो इसी के साथ देखिए हमारी कमेंट्री यहीं ख़त्म होती है। आपके अगर कुछ सुझाव हैं तो आप बिल्कुल मुझे बेझिझक कमेंट कर सकते हैं, ठीक है गाइज। मिलते हैं तब तक के लिए नेक्स्ट संडे को। Have a awesome day, bye bye.